उस्टाम उलेकुम आएम मुहम्मद हसान हाशमी और आज हम चेपटर नमबर टैन के पांच में लेक्चर के साथ यहाँ पे वजूद हैं आज जिस टापिक को हमने डिसकस करना है यह है स्केप सीक्वेंस हम बात करेंगे escape sequence की और इसके बाद देखेंगे कि कौन-कौन से escape sequence is C language में available है Basically, escape sequence से मुराद एक special character होता है जिसको हम format string को modify करने के लिए इस्तमाल करते हैं format string क्या होता है? इसी chapter में जो हमारा second lecture है उसके अंदर आपको इस चीज़ की वाज़त दोर पे समझा सकेगी So, उस lecture का link वो description में available है आप उस lecture को ज़रूर सुनिएगा ताकि आपको format string के मतलग पता चाल सके याद रिखिएगा escape sequences are not displayed in the output हम इने output में किसी सूरत में भी display नहीं करवा सकता है यह हमेशा backslash के साथ लिखे जाते हैं हमारे पास total दो तरह की slashes available होती है एक forward slash और एक backslash tip के तोर पे मैं आपको बता रहूँ जो backslash है वो सिरफ escape sequence के लिए लिखी जाती है जबके बाकी हर जगा अगर आपने comment लिखना होगा अगर आपने devian करनी होगी तो वहाँ पे हमेशा forward slash का इस्तमाद होगा यही जो backslash होती है हम इसे escape character के नाम से represent करते हैं escape character कुछ characters के साथ लिखी जाती है ताके हम उन्हें escape sequence के तोर पे treat कर सकें कुछ escape sequences की list आपको सगरीन के उपर नजर आ रही है वो escape sequences हम C language में इस्तमाल करते हैं और इनके जरीए से हमने string को modify करना होता है नार्मली हमारे पास जो escape sequences हैं उनमें backspace, farm feet, new line, carriage return, tap, single quote, double quote hexadecimal quotation के लिए या notation के लिए आम तोर पे या फिर double backslash को हम इस्तमाल करते हैं ये कब कैसे और क्यों इस्तमाल किये दाते हैं इनके मतलक मैं आपको brief करता हूँ backslash B ये इस्तमाल किया जाता है backspace के लिए backslash F farm feed करने के लिए इस्तमाल किया जाता है backslash N new line या line को terminate करके control को अगली line में transfer करने के लिए इस्तमाल किया जाता है backslash R carriers return के लिए इस्तमाल किया जाता है backslash T tap देने के लिए इस्तमाल किया जाता है backslash single quote, single quote को display करने के लिए backslash double quote, double quote को display करने के लिए XDD अगर backslash के बाद लिखा जाए तो hexadecimal notation को display करने के लिए बट ये हमारे lecture में चुंके शामिल नहीं है इसलिए हम इसको discuss भी नहीं करेंगे उसके बाद double backslash ये इस्तमाल किया जाता है single backslash को display करने के लिए याद रहे ये जो आखरी तीन backslashes के साथ आने वाले characters हैं इनको हम output में display करते हैं बाकी जो escape sequences होते हैं they are not displayed in the output as well अब सबसे पहले हम बात करते हैं backslash B की this escape sequence is used to insert a backspace in the output ये हमारे पास एक ऐसी escape sequence है जो backspace insert करने के लिए इस्तमाल की जाती है जैसे अगर हमने लिखा printf और double quotations के अंदर हमने लिख दिया hello backslash B और उसके बाद हमने लिख दिया class so the output will be hell class o will be removed क्यों ऐसा हुआ क्योंके backslash B ने एक character को जो सबसे जहां पे backslash B इस्तमाल किया जाता है वहां पे जो nearest character on the left side होता है उसको इसने remove कर देना होता है इसके बाद हम बात करते हैं backslash F की ये escape sequence यूज किया जाता है आम तोर पे एक blank paper को insert करने और वहां पे output को display करने के लिए जैसे आप admission हासिल करने के लिए जाते हैं तो वहां पे आपके पास बिल्कुल एक blank paper होता है जहां पे rows और columns के अंदर data मुझूद होता है आपने just उसको fill up करना होता है तो उसी मकसद के लिए हम backslash f को इस्तमाल किया करते हैं हम इसमें किस तरह लिखते हैं उसका syntax आपको सगरीन पे नदर आ रहा है हम लिखते हैं printf double quotation में हमने लिखा hello backslash f class so the output will be displayed as hello class एक अठा लिखा जाएगा इसमें computer आम तोर पे जो remaining output होती है उसे blank paper में blank box के बिलकुल साथ insert कर देती है इसके बाद हम बात करते हैं next हमारे पास जो escape sequence है backslash n this escape sequence is used to insert new line in the output our next line in the output हम इसके जरिए से line को terminate करके अगली line में control को transfer करते हैं syntax आपको सगरीन पे लिखा हो नदर आ रहा है हम लिखेंगे printf double quotations के अंदर हम लिखेंगे hello backslash n class अब जब हम इसके output को screen पे लिखेंगे तो output लिखी होगी hello और next line में लिखा जाएगा class so backslash n is used for the purpose of terminating the line our control will be transferred to the next line when this function is called अब उसके बाद हम next escape sequence की बाद करते हैं जो है backslash r backslash r basically move करवाता है cursor को to the beginning of the current line आम तोर पे इसमें जितना कुछ जहां पे backslash r लिखा जाता है उससे पहले जितना कुछ लिखा होता है वो सारे का सारा raise हो जाता है remove हो जाता है और इसके बाद backslash r के बाद जो कुछ लिखा होता है वो beginning of the current line पे चला जाता है बिल्कुल शुरू में अगास में चला जाता है हम इसका syntax भी देखते हैं से green पे लिखा हुआ हमें अदर आ रहा है हमने लिखा printf hello backslash r और उसके बाद लिखा class so हमारे पास जो output इसके होगी वो लिखी जाएगी class hello print तो होगा but backslash r की वज़ा से वो वहां से remove हो जाएगा और उसके बाद जो class है वो beginning of the current line पे चला जाएगा इसके बाद हमारे पास जो next escape sequence है वो है backslash t backslash t को tab के लिए इस्तमाल किया जाता है it is used to insert the tab in the output so इसका जो जितने भी हमारे पास escape sequences है इनका जो impact है वो हमेशा output में आपको नदर आएगा so हम लिखते हैं printf hello backslash t और उसके बाद हम लिखे देते हैं class अब हमारे पास जो output होगी वो लिखी हुई हमें नदर आएगी hello उसके बाद tap space होगी और उसके बाद दिखा जाएगा class normally हमारे पास five और eight spaces वहाँ पे by default available होती है जब हम backslash t का function इस्तमाल किया करते हैं इसके बाद हमारे पास जो next escape sequence है वो है single quote जब हम backslash single quote को इस्तमाल करते हैं तो हमारे पास single quotation marks output में display होते हैं तो हमने लिखा printf backslash single quote hello backslash single quote of class अब हमारे पास जो output होगी वो लिखी जाएगी hello दोनों साइट्स पे single quotation marks होगे और लिखा जाएगा class so the output will be hello class लेकिन single quotation marks will be displayed इसके बाद हम बात करते हैं backslash double quote ये escape sequence आम तोर पर double quotation marks को display करने के लिए इस्तमाल होता है हम लिखते हैं printf backslash double quotation marks on hello backslash double quotation marks of class और उसके बाद हम जब इसके output देखते हैं तो हमारे पास output लिखी वी नदर आती है double quotation marks के अंदर hello और उसके बाद class याद रहें ये escape sequences आप अपनी मरज़े से जहां चाहें वहां अपने requirements के मताबिक इस्तमाल कर सकते हैं और एक line में एक से ज्यादा हम escape sequences को इस्तमाल कर सकते हैं अब हम बात करते हैं अपने आखरी escape sequence की वह है double backslash basically ये आम तोर पे जब हमने कोई भी parts देना होता है तो वहां पे इसको इस्तमाल किया जाता है हम normally directory का जो parts देते हैं वहां पे इसको इस्तमाल किया जाता है so example की तोर पे मैं इसको लिखता हूँ printf c colon double backslash hello so हमारे पास जो output होगी वो कुछ इस तरह होगी c colon single backslash hello second backslash चुँके escape sequence है इसलिए वो display नहीं होगी हमने शुरू से लेके अब तक जितने भी escape sequences पढ़े है उसमें शुरू में बताया था escape sequence character जो होता है backslash वो display नहीं होता जबके जो बाद वाला character है उसकी वज़ा से impact वो हमारी output में ज़रूर display होता है मैं इसकी practice जिसमें ये सारे के सारे escape sequences इस्तमाल हुए हैं वो आपको screen पे करके दिखा रहा हूँ आप उनको देखेगा उस program में हमने पहले escape sequence backslash 20 लेके double backslash तक सारे जितने भी escape sequences हैं उनको इस्तमाल किया हुआ है आप एक दफ़ा इस example को देखेगा समझने की कोशिश करिएगा output देखेगा और जहां से आपको समझना आए आप मेरे साथ राब्ता करके आप बाअसानी इस चीज़ को समझ सकते हैं आप पहला है झाल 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 झाल